सामुआ अलेकम दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं आप सबको यूट्यूब चैनल इंग्लिस लिट्रेटर पर वेलकम कहती हूं हम जो टॉपिक डिसकस कर रहे हैं इस लेक्सिकल तेमेटिक डिमेंशन उसमें से हम लोगों ने बात करनी है आज एंटी थेसिस की सब्जेक्ट है हमा एंटी थेसिस जैसे कि आपको नेम से प्ला लग रहा होगा कि एक दूसरे के ओपोजट तो बिलकुल ऐसे है कि एक ऐसी जिट्यूरी डिवाइस इसके अंदर दो ओपोजट वर्ड्स अकठे आ रहे होते हैं यानि कि फ्रेस की फॉर्म में भी हो सकता है और वर्ड्स की फॉ वहां पि बेस्ट ऑफ ताईंस दोनों एंटी थेसिस हैं और एज ओफ विजडेम एज ऑफ फॉलिशनेस ये भी एंटी थेसिस है यानि कि पहला बेस्ट ऑफ थाईम तो अगली लाइन में उसे खे की खेत incarnation वर्ड्स ना एलां करे है फिर यूसली लाइन बेड्सी से से opposite word आ गया opposite word आना indicate कर रहा है antithesis को इस तरह से एक बड़ी famous proverb है to are is human to forgive divine वहाँ पे to are हमारे पास गलती करना to forgive माफ करना दोनों एक दुसरे के opposite word है ठीक है is human वहाँ पे जो human है इंसान फिर अगे to forgive divine डिवाइन यह holiness की तरफ है यहने की गोड जो के human का antithesis है clear तो यह किया कि एक ही sentence में एक ही phrase में और एक different clause के अंदर हम लोग two opposite words देख रहे होते हैं यानि contrast होता है एक दूसरे के बिलकुल अगेंस्ट होते हैं opposing clauses होते हैं phrases होते हैं synthesis होते हैं basic उसमें parallel grammatical structure ही क्यों ना हो clear और antithesis हमारे lexical thematic dimension का last topic है anyhow अब screen पर देखें the term antithesis is a literary device that involves the contrasting of two opposing ideas concepts or elements within a sentence or paragraph ठीक कि दो opposite ideas होते हैं concept होते हैं elements होते हैं यहां तो sentence के देखेंदे यहां paragraph के देखेंदे यहां क्रिएट के जाता है उसे तरफ ध्यान दिलाया जाता है antithesis is often employed to highlight conflicting ideas emphasize the speaker's point or create a sense of balance in the writing clear के antithesis के आपको समझ आ चुका होगा अब यह कुछ examples हैं जैसे के it was the best of times it was the worst of times when starting भी आपको चाल्स जिकन्स की एक उटेशन सुनाई थी a tale of two cities के इंदर से लिए गई हुई है यह बहुत famous offering lines है और यह बी antithesis है ठीक है जहां पर emphasize कि यह जा रहा है best of times के ओपर और worst of times के ओपर ऐसे ही to are is human to forgive divine यहां पर और तो फोगिव यह दोनों एक दूसरे के antithesis है human और divine यह दोनों एक दूसरे के antithesis है इस तरह से बाकिसारी की सारी ग्जामपल give me liberty और give me death यह मुझे अजादी दो यह मुझे death दो ठीक है दोनों के antithesis है यह सारी आप सामने स्क्रीन के ओपर मुझूद है ठीक है आप इनको दुबारा से स्टॉप करके रीडाउट कर सकते हैं अब इसके बाद antithesis is a powerful literary device that can bring attention to contrasting ideas and create a memorable impact हमें समझ लगी इस बात की it helps to emphasize differences heighten tension and make a point more forcefully by just opposing opposing elements antithesis allows writers to explore contradictions and provoke deeper thought or reflection in the reader के antichist को use करते है जो writer है वो जो contradiction है और जो deeper thought है reader के mind के ला सकते हैं ठीक है यह reflections reader के mind के ला सकते हैं तो यह था हमारा आज का topic I hope कि आपको antithesis क्या होता है clear हो चुका होगा स्में कोई भी यह बहुत एजी था तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो के इसके इंदर हम लोग डिसक्स करने वाले है acoustic topic को नहीं हम लोग rhythmic acoustic dimensions discuss करेंगे next lecture के अंदर जिसमें meter and variations in meter आजाएगा, scansion आजाएगा, rhyme and rhyme scheme आजाएगा, stanza forms आजाएगा तो वीडियो पसांद आए वीडियो को लाइच भी करेंगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब